नमस्कार, मेरा नाम आलोक है, आप Live Cities देख रहे हैं। बिहार की सियासत से जुड़ी हुई बड़ी खबर आप इसे नहीं कह सकते हैं, लेकिन हाँ, इस खबर को जानने के बाद, इस खबर को समझने के बाद आप ये ज़रूर कहेंगे कि इसका सीधा कनेक्शन बिहार की सियासत से है। देखिए, मधेपुरा से सांसद हैं दिनेश चंद्र यादव, जेडीयू के सांसद हैं, जेडीयू के वरिष्ठ नेता हैं। उनकी पत्नी को आज करारी हार मिली है। सहरसा नगर निगम के मेयर पद के लिए वो चुनाव लड़ी थी। आपको बता दें, आज पूरे बिहार में जो उपचुनाव हुए थे नगर पंचायत और नगर निकायों के, उसके नतीजे आज सामने निकल के आए हैं। तो ऐसे में सहरसा से बड़ी खबर निकल के आ रही है, जहां पर रेणु सिन्हा चुनाव हार गई हैं। दिनेश चंद्र यादव की पत्नी है, वह जोड़ा हिरन के छाप पर चुनाव लड़ रही थी। खैर अलग बात है, हार मिली है। वहीं अगर हम Bettiah की बात करें तो Bettiah में विनय बिहारी, जो कि लौरिया से विधायक हैं बीजेपी के, उन्हें भी बड़ा झटका लगा है। यानी कि झटका महागठबंधन खेमे के भी नेता को और एनडीए खेमे के भी नेता को, दोनों ही खेमे के नेता को जोर का झटका लगाया है, जो नगर निकाय और नगर पंचायत के उपचुनाव के नतीजे सामने निकल के आए हैं। ज़्यादा जानकारी दे रहे हैं सीनियर जर्नलिस्ट ज्ञानेश्वर, तो जरा सुनिए उनमें क्या कर रहे हैं।
देखिए आलोक, सहरसा का जो नतीजा आया है सहरसा नगर निगम का, तो मधेपुरा के जो सांसद हैं दिनेश चंद्र यादव, जेडीयू के सांसद, उन्हें बहुत तेज झटका लगा है, क्योंकि वह अपनी पत्नी जिनका नाम रेणु सिन्हा है उन्हें चुनाव लड़ा रहे थे और उनकी ख्वाहिश थी कि सहरसा का मेयर बना दें, लेकिन इस चुनाव में करारी हार मिली है और वह मुकाबले में भी नहीं रही हैं। खबर यह है कि वो तीसरे स्थान पर चली गईं। देखिए, सहरसा नगर निगम में मुख्य पार्षद के पद पर जो जीत हासिल हुई है वह जीत हासिल हुई है बैन प्रिया को, जो बैन प्रिया झा कही जाती हैं। चौदह हजार सात सौ तिरपन मत आए हैं। और आपको बता दें कि बैन प्रिया जो हैं वह दिवंगत विधायक संजीव झा की पत्नी हैं। पिछले ही महीने उनके पति की असामयिक मौत हो गई थी, लेकिन उन्होंने चुनाव लड़ना मुनासिब समझा और मैदान में डटे रही और इसका परिणाम भी उनके पक्ष में आया है। देखिए, बीजेपी के नेताओं और कार्यकर्ताओं ने भी बैन प्रिया की मदद की, लेकिन कई ऐसे नेता थे जो लेग पुलिंग कर रहे थे, लेकिन किशोर कुमार मुन्ना, नीरज कुमार बबलू जैसे नेताओं ने बैन प्रिया की मदद की। तो देखिए, दिनेश चंद्र यादव की पत्नी चुनाव हार गई हैं। आगे 2024 का चुनाव है, लोकसभा चुनाव है, इसका क्या असर पड़ता है, उनका प्रभाव क्या कम हो गया है, यह समझने की बात होगी। और देखिए, बैन प्रिया को जिन्होंने फाइट दिया वो है नजीर मियां, तेरह हजार चार सौ सत्ताईस मत लाए और वे दूसरे स्थान पर रहे। और दिनेश चंद्र यादव की पत्नी, सांसद दिनेश चंद्र यादव की पत्नी रेणु सिन्हा तीसरे स्थान पर नौ हजार नौ सौ बासठ मत लाकर सिमट गई। तो ये सहरसा की बात थी।
देखिए, उधर हम Bettiah की बात करें तो Bettiah में जो सबसे रोचक इंटरेस्टिंग रिजल्ट आया है वह बीजेपी को झटका देने वाला है। जो वहाँ के विधायक हैं, लौरिया के विधायक हैं विनय बिहारी, गीतकार भी हैं, भोजपुरी फिल्मों में गीतों लिख, गीत लिखते हैं, तो उनकी पत्नी मच्छरगामा नगर पंचायत के उपसभापति पद का चुनाव लड़ रही थी, लेकिन उन्हें हार मिली है। देखिए, विनय बिहारी की पत्नी चंचला बिहारी, चंचला बिहारी चुनाव हार गई हैं। उन्हें चुन्नी देवी ने 409 मतों से पराजित किया है। अपनी पत्नी को जीत हासिल कराने के लिए विनय बिहारी लगातार काम कर रहे थे। देखिए, और ये चुनाव के जो नतीजे हैं ना, वो नतीजे इसलिए महत्वपूर्ण हो जाते हैं क्योंकि आगे 2024 लोकसभा का चुनाव है और लोकसभा चुनाव में अब सभी नेताओं ने जो सांसद हैं या जिन्हें सांसद बनने को चुनाव लड़ना है या जो विधायक हैं जिनकी भूमिका होनी है, वे अपनी भूमिका का निर्वहन कर रहे हैं, अपने क्षेत्र में दिखाई पड़ने लगे हैं। लेकिन ऐसे में यह जो थर्ड फेज का चुनाव हुआ नगर निकाय का, उसके जो नतीजे आ रहे हैं, मधुबनी के नतीजे भी जो आए हैं वो महागठबंधन के नेताओं को निराश करने वाले हैं। तो यह नतीजे रुझान आप नहीं कर सकते, यह भी नहीं कर सकते कि यह सेमीफाइनल है, लेकिन हाँ, नेताओं की औकात अधिक कम, इसका आकलन तो किया ही जा सकता है। तो ये नतीजे कई नेताओं को परेशान करने वाले हैं, कई नेताओं को सुकून देने वाले हैं, यह बात समझने की है।
तो आपने सुना, हमारे सीनियर जर्नलिस्ट हैं ज्ञानेश्वर जी, जो कि Live Cities के संपादक हैं, क्या कुछ उन्होंने बताया है, ज़्यादा जानकारी दी है, कैसे इसका सीधा कनेक्शन बिहार की सियासत से होने वाला है, क्योंकि अगले साल लोकसभा चुनाव है, सभी नेता अपने दमखम को दिखाएंगे, लेकिन बड़े-बड़े नेता जो हुंकार भरते हैं, उनकी पत्नियां, उनके परिवार के लोग कैसे चुनाव हार जाते हैं, कैसे जो महागठबंधन के समर्थित उम्मीदवार होते हैं वो भी चुनाव हार जाते हैं, कैसे जो एनडीए वाले होते हैं वो भी चुनाव हार जाते हैं। तो हार दोनों ही ओर लगी है। हालांकि जीत भी कई ऐसे लोगों को मिली है जिनकी सीधा सीधी ख्वाहिशें कुछ बड़ी नहीं रही हो, जो सीधा जनता से जुड़े हुए रहे हों और जो क्षेत्रीय रहे हों। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कहा था वोकल फॉर लोकल, तो लोकल ने ही इस बार बाजी मारी है। तो आपने सुना है सीनियर जर्नलिस्ट ज्ञानेश्वर ने क्या कुछ बताया है, क्या कुछ ज़्यादा जानकारी दी है। आप Live Cities से बने रहे हैं, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ साथ Facebook पेज भी लाइक करें। धन्यवाद।